नमस्कार, मैं कीर्ति। बाल संत abhinav arora के सब्र का बाँध टूट गया। abhinav arora ने ट्रोलर्स को सबक सिखाने का निर्णय लिया है। यूट्यूबर बाल संत abhinav arora सात यूट्यूबर्स के खिलाफ एफआईआर की मांग को लेकर अदालत पहुँच गए हैं। इस दौरान उनके साथ उनके माता-पिता भी मौजूद रहे। abhinav arora ने सोशल मीडिया पर उन्हें ट्रोल करने और धमकी देने का आरोप लगाते हुए कुछ लोगों पर, आपको बता दें, केस दर्ज करवाने के लिए वो याचिका देने पहुँचे। मथुरा की एसीजेएम कोर्ट में याचिका देने पहुँचे। abhinav arora ने कहा कि वो अदालत जाना तो नहीं चाहते थे, लेकिन वो मजबूर हो गए। इसे लेकर उन्होंने रामायण के एक प्रसंग का उदाहरण भी दिया। abhinav arora instagram पर काफी फेमस है। वो धार्मिक वीडियो बनाते हैं, लोग उनकी वीडियो को काफी पसंद करते हैं। अभिनव को 9 लाख से ज्यादा लोग इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हैं। abhinav arora ने कहा कि देखिए, मैं ये चाहता तो नहीं था कचहरी में यूट्यूबर्स के खिलाफ केस करना, लेकिन यूट्यूबर्स ने मुझे ऐसा करने के लिए मजबूर कर दिया है। मैं एक कहानी के माध्यम से समझाता हूँ। भगवान राम का इरादा खरदूषण को मारने का नहीं था, लेकिन खरदूषण ने इतना उत्पात मचाया कि भगवान राम को मजबूर होना पड़ा, उनको न्याय के लिए आगे बढ़ना पड़ा। हमें धमकाया जा रहा है और मेरे साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा है। इसका असर मेरे माता-पिता पर भी पड़ रहा है। मेरी भक्ति को फर्जी करार दिया जा रहा है। abhinav arora स्वामी rambadracharya की डांट के बाद सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा खूब ट्रोल हो रहे हैं। जी हाँ, मतलब एक वीडियो सामने आया abhinav arora का, जिसके बाद वो ट्रोलर्स के निशाने पर आ गए। abhinav arora की कृष्ण भक्ति के वीडियो सोशल मीडिया पर viral होने के बाद लगभग सात यूट्यूबर्स ने अपने यूट्यूब चैनल पर उनकी भक्ति पर सवाल उठाए हैं। इस संबंध में abhinav arora के पिता तरुण अरोड़ा ने उन्नीस अक्टूबर को भी मथुरा पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी। मथुरा पुलिस द्वारा कोई सुनवाई न करने के कारण abhinav arora ने आज अपने परिवार के साथ मथुरा की एसीजेएम अदालत जाकर वाद दाखिल किया है, यानी कि याचिका दाखिल की है। संत abhinav arora की ओर से मां ज्योति अरोड़ा ने सोमवार को मथुरा की एसीजेएम कोर्ट में पहुंचकर सात यूट्यूबर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। परिवार का आरोप है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उनके बेटे को ट्रोल किया जा रहा है और जान से मारने की धमकी दी जा रही है। अदालत ने पुलिस से एक्शन टेकन रिपोर्ट मांगी है कि अभी तक क्या कार्रवाई की गई है। इस मामले की अगली सुनवाई छह नवंबर को होगी। abhinav arora को लेकर जगत गुरु rambadracharya ने कहा, मेरी कथा एक गंभीर विषय पर थी। उस बच्चे के व्यवहार में शरारत और संतों के सामने नृत्य करना शामिल था। यही कारण है कि मैंने उसे जाने के लिए कहा, क्योंकि ये मेरी गरिमा से संबंधित है। मैं इसे अच्छा नहीं मानता। मेरे मन में उसके प्रति कोई शत्रुता नहीं है। उसको जो धमकी मिल रही है उस बारे में मैं कुछ नहीं जानता। दरअसल अभिनव स्वामी रामभद्राचार्य के दरबार में उनका आशीर्वाद लेने के लिए पहुँचे थे। इस दौरान वो रील और वीडियो बनाने लगे। इसे लेकर रामभद्राचार्य ने उन्हें डांट कर मंच से उतार दिया। इसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर viral हो रहा है। viral video में दिख रहा है कि अभिनव स्टेज पर स्वामी के बगल में खड़े हैं और वहाँ मौजूद लोगों से जयकारे लगवा रहे हैं। ये बात स्वामी जी को पसंद नहीं आई। दरअसल हाल ही में एक वीडियो सोशल मीडिया पर viral हुआ, जिसमें abhinav arora गुरु जगत गुरु स्वामी भद्राचार्य की धार्मिक सभा में मौजूद था। ये वीडियो कब का है? पुराना वीडियो है, कुछ लोग कह रहे हैं, कुछ लोग इसे नया बता रहे हैं, लेकिन ये एकाएक viral होना शुरू हो गया। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि कोई व्यक्ति स्वामी भद्राचार्य रामभद्राचार्य से कुछ बात कर रहा था। इस बीच abhinav arora जाकर स्वामी रामभद्राचार्य के पास खड़े हो गए और जयकारा लगाने लगे। ऐसे में स्वामी रामभद्राचार्य को ये बर्ताव पसंद नहीं आया और उन्होंने कहा, नीचे उतारिए इनको, मेरी भी मर्यादा है। रामभद्राचार्य का abhinav arora को स्टेज से उतारने का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब viral हो रहा है। बता दें, सोशल मीडिया पर इन दिनों 10 साल के abhinav arora के खूब वीडियो और भी viral होने लग गए। जैसे ही ये viral हुआ, इसके साथ ही कई अलग-अलग तरह के वीडियो जो उनके खिलाफ थे वो viral होने लग गए। कोई उन्हें फ्रॉड कहता है तो कोई कहता है कि माता-पिता ने फर्जी बाबा बनाया है, वहीं कोई वाकई में इस बच्चे को संत मानता है। अलग-अलग लोगों की धारणाएं भी अलग-अलग हैं, लेकिन सोशल मीडिया का एक तबका, एक तबका जो है वो abhinav arora को खूब ट्रोल करता रहता है, जिसको लेकर अब abhinav arora कोर्ट तो पहुँच गए। अब देखना ये होगा कि इसके बाद की क्या कार्रवाई होती है।